कन्या राशि के सभी भाई बहनों का सादर अभिवादन। आज हम समझने जा रहे हैं केतु के द्वारा कौन से कार्य हमारे बनने जा रहे हैं, किस कार्य के प्रयोजन से हम अपनी सफलता के शीर्ष मुकाम को प्राप्त कर पाएंगे। आज इस बात को समझने के लिए आप और हम यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। जानते हैं केतु के प्रभाव को। ध्यान दीजिएगा, केतु देवता पूरे सन 2024 से लेकर के मई 2025 तक आपके अपने राशि कन्या राशि पर ही विराजमान है। इसलिए आपने सुना होगा कि सब जगह एक ही बात होती है कि कन्या राशि पर केतु विद्यमान है, कन्या राशि पर केतु विद्यमान है। तो क्या ये आपके जीवन को सफलता के मुकाम पर ले जाएंगे? क्या आपको शीर्ष उन्नति दिला पाएंगे? आज इस बात पर चर्चा हो रही है। कौन से विशेष उपाय करके इस केतु के द्वारा हम लाभान्वित हो सकते हैं, आज इस पर चर्चा हो रही है। ये आपके अपने राशि पर ही समाहित है। केतु के पास एक धर्म की ध्वजा है। अब उस धर्म की ध्वजा को जब ये कन्या राशि के ऊपर ही जब समाहित हैं, अर्थात एक फतह, एक जीत आपके अंदर ही आ गई। ये बात तो सुनिश्चित हो ही जाता है कि आपको अपने कार्यकाल में अर्थात मई 25 तक एक सफलता के शीर्ष मुकाम तक ये केतु लेकर के जा रहे हैं। अब इसको समझने के लिए आपको मन में एक ये भावना भी आ रही है कि भाई अभी तक क्यों अच्छा परिणाम प्राप्त नहीं हो पा रहा है। भाई एक लाजमी है कि ये 30 अक्टूबर सन 2023 से आपके अपने राशि पर चल रहे हैं। आज ऐसा कौन सा परिवर्तन होने वाला है कि जिससे ये हमें लाभ देंगे? तो ध्यान दीजिएगा, आज के समय को पहले समझते हैं, फिर समझते हैं अब होना क्या है। देवगुरु बृहस्पति, क्योंकि इन देवगुरु बृहस्पति के साथ ही इस केतु का बहुत ज़्यादा कनेक्शन होता है। जो गुरुदेव हैं आपके अष्टम भाव पर बैठे हैं। अब यहां से गिना जाए तो अष्टम भाव से केतु 1 2 3 4 5 6 छठे भाव पर हैं और केतु से गिना जाए तो 1 2 3 4 5 6 7 8 ये गुरु देवता हमारे अष्टम भाव पर हैं। एक योग बन गया जिसे कहा जाता है षडाष्टक योग। इस योग को ज्योतिष शास्त्र में बहुत अच्छा नहीं माना गया है। अर्थात 6 8 का यदि कॉम्बिनेशन मिल जाए तो अष्टम भाव रुकावट, परेशानी, डिप्रेशन, तनाव का होता है। वहीं पर छठा भाव हमारे रोग, ऋण और शत्रुओं की वृद्धि कराने वाला होता है। अब क्या होगा तो 1 मई सन 2024 का वो दिन होगा। एक, एक मई से लेकर के 2024 का वो दिन होगा जिस दिन यही गुरु देवता एक घर आगे चले जाएंगे, मतलब आपके भाग्य भाव को सुशोभित कर रहे होंगे। जैसे ही गुरु एक घर आगे जाएंगे, गुरु की जो दृष्टि पड़ेगी 1 2 3 4 5, जो पंचम दृष्टि पड़ेगी वो केतु पर पड़ेगी। मतलब केतु के पास वो प्रभाव है जो गुरु का साथ उन्हें मिल गया, अर्थात भाग्य का साथ भी उन्हें मिल गया। षडाष्टक योग टूट जाएगा जो काफी लंबे समय से चल रहा है। अब हम उम्मीद कर सकते हैं कुछ बेहतर विकल्प को हमारे जीवन में ये प्रेषित करेंगे, जैसे कि भाग्य भाव पर रहेंगे, भाग्य उन्नति का एक सोर्स हमें देखने को मिल सकता है। हमारा भाग्य हमारे सपोर्ट में रहेगा, जिससे हम भाई कोई भी कार्य कर रहे हैं यदि किस्मत का साथ मिल जाए तो उसी कार्य में हमें प्रगति शत प्रतिशत मिलती है और बल्कि प्रगति ही नहीं बल्कि उसमें बहुत ज़्यादा हमें सक्सेस, सफलता और साथ ही साथ उस मुकाम को भी दिला जाते हैं जिसके वास्तव में हम हकदार होते हैं।
जो लगन होता है, जो राशि होती है, वो आप स्वयं हो गए। यदि स्वास्थ्य जनित किसी परेशानी से आप जूझ भी रहे हैं, कोई परेशानी आपको प्राप्त हो रही है, तो ये समय हुआ गुरु का साथ मिल जाना। दूसरे तरफ से समझिए तो केतु को माना जाता है जड़ माना गया है, अर्थात हमें काम करने की आवश्यकता है। इस केतु के पॉजिटिव प्रभाव को लेने के लिए जड़ पर काम करने की आवश्यकता है। एक मकान का निर्माण होता है, उस मकान में जो, जो बीम डलता है, जो कॉलम डलता है, जो नींव पर जो काम होता है, ये हमारे केतु हैं। लेकिन जब मकान बन करके खड़ा हो जाता है, उसके बाद हम जब देखते हैं तो जो सुंदर भव्य आकर्षक मकान आपको नजर आता है वो है हमारे राहु। मतलब अर्थात जो दिखने वाला कार्य है वो राहु के पास है, और जो अंदर में जो कार्य होता है वही केतु है। जब आप ये समझिए, जब आपके अपने राशि पर है, काम होगा अंदर, अर्थात अपने अंदर से आपको वो आवाज आएगी। इस माना गया है केतु को ब्रेकर के रूप में भी देखा जाता है। आपको कई प्रकार से कार्य में आपको अवरोध उत्पन्न होते हुए भी दिख सकता है, लेकिन आप ये समझिए, आप कोई कार्य कर रहे हैं और उसमें बाधा आ रही है तो ये समझिए केतु आपके अपने राशि में है, आपको रोक रहे हैं। भाई रुक जाओ, कहीं जाओ मत। इस समय पर बहुत आपके लिए आगे परेशानी है, आपके लिए संकट है, आगे कंकड़ पत्थर है, आपको रुक जाने का एक साहस प्रदान कर रहे हैं। एक आपके अंदर एक जिज्ञासा दे रहे हैं कि भाई थोड़ा देर रुक जाओ, और अभी समय विपरीत है, जब समय अनुकूल आ जाए तब आप आगे बढ़ना। और समय की अनुकूलता एक मई पच्चीस से ये एक मई चौबीस से ये प्रारंभ होगा, जहां पर गुरु और केतु का षडाष्टक योग समाप्त होगा। इस बात को हमें समझना होगा। अब इस केतु के शुभ प्रभाव को कैसे बढ़ाया जा सके, ध्यान दीजिएगा। हमारे जो पूर्वज होते हैं वो सब के सब हमारे केतु हैं। हमारे जो पितृगण होते हैं ये केतु हैं हमारे, और इसी कारण से उनका मान सम्मान सदैव करना चाहिए। यदि उनके मान सम्मान में, उनकी पूजन में, या उनके दुख में, या उनको हम या अपने जीवित अवस्था में कोई दुख प्राप्त हुआ है, वही पितृदोष के रूप में कुंडली पर उत्पन्न होता है। अर्थात पितरों का पूजा करना, अमावस के दिन ब्राह्मणों को दान करना, भोजन कराना, उनकी तृप्ति को, उनकी संतुष्टि को प्रदर्शित करता है। जब वो संतुष्ट होते हैं, अर्थात केतु देव महाराज हमारे संतुष्ट हो जाते हैं, आपको पॉजिटिव रिजल्ट देते हैं। दूसरे ओर हमारे परंपरा, कुल परंपरा के अनुसार हमारे कुल देवी अथवा देवता सभी घर पर उपस्थित होते हैं। हमें ज्ञात नहीं है ये बात अलग है। अपने बड़े बूढ़ों से आप इसे पूछिए कि हमारे घर के कुल देवी देवता कौन है, उनकी आराधना कीजिए, उन पर श्रीफल नारियल अर्पण कीजिए और एक दिन निर्धारित करके उनकी भी सत्कार जरूर कीजिए। वहां से जब वो स्ट्रांग, क्योंकि जड़ पर काम करना है हमें ना, और यही जड़ हमारे केतु हैं, अर्थात वहां पर यदि हमने कुल देवी देवता जो वंशानुगत परंपरागत रूप से हमारे जीवन में चल रहे हैं, उनकी आराधना से हमारे कार्य बनेंगे। इसके अलावा भगवान श्री गणेश जी महाराज।
विघ्न हरण मंगलकरण कहा गया है भगवान गणनायक को। भगवान गणेश की जिन पर सवारी होती है ये होते हैं मूसक, और यही मूसक जो छोटे से हैं यही है हमारे केतु। संसार में जो कुछ भी चीज़ आपको छोटा नजर आए, हमारे घर का जो कॉर्नर होता है, जो कोना होता है, ये केतु का स्थान होता है। और इसी कारण से हम अधिकतर बोलते हैं कि अपने घर के इस कोने को, हम अपने घर के बीच को तो सब साफ सफाई रखते हैं, लेकिन कोना यदि गंदा है तो समझिए केतु हम आपको नेगेटिव प्रभाव दे सकते हैं, वहाँ साफ सफाई रखना है। इसके प्रभाव से भगवान श्री गणेश की जब पूजा करते हैं, भगवान श्री गणनायक की जो कृपा है वो तो हमें मिल ही जाती है, साथ ही साथ इन केतु के शुभ प्रभाव को हम बढ़ा सकते हैं। इतने लंबे अवधि तक अभी रहने वाले हैं, आपके अपने राशि में कोई बहुत अच्छा कार्य करा सकते हैं। भाई अपने आपके अपने राशि अपने लग्न पर है, कोई ऐसी प्रतिष्ठा दिला सकते हैं, कोई मान सम्मान दिला सकते हैं जो आप शायद सोचे भी नहीं हुए, वो कार्य भी केतु के माध्यम से पूर्ण होता है। केतु को सन्यासी कहा गया है। एक सन्यासी की भांति आपकी प्रवृत्ति हो सकती है। आप स्वयं देखिएगा केतु आपके अपने राशि पर है, मतलब आपके जीवन पर ये सबसे अधिक प्रभावी है। पूजा पाठ, धर्म कर्म, दान पुण्य, इस सब में आपकी आस्था भी प्रबल होगी और उन मार्ग पर चल करके आप अपने जीवन को बहुत सफल बना सकते हैं। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हमें अच्छा कार्य किया है और कन्या राशि ने हमें सराहा है। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।